हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Srh vs Gt के बीच यहाँ पे जो मैच होने वाला है Ipl का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। इस वीडियो में आपके लिए फिर से फ्री गिव अवे रखा गया। एक सिंपल सा क्वेश्चन का आपको आंसर करना है और आप फ्री में अमाउंट विन कर सकते हो। वो क्वेश्चन मैं वीडियो में आपसे आगे पूछने वाला हूँ, इसलिए वीडियो से जुड़े रहना। इस वीडियो में आपका क्या चीज़ कवर करूँगा, एक तो आपको स्मॉल लीग की टीम देने वाला हूँ, प्लस आपको यहाँ पे मैं ग्रैंड लीग छः टीम्स ये देने वाला हूँ, प्लस आपको यहाँ पे वेदर पिच रिपोर्ट, कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस आपके साथ यहाँ बाई की पिक्स शेयर करने वाले हैं। और अगर आपको लॉन्ग टर्म में हमारी तरह ऐसे लाखों में अर्निंग करनी है, विनिंग करनी है, ऐसी ऐप चाहिए जिससे अपने टीडीएस और जीएसटी दोनों बचाना चाहते हो, तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। और हमारा टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करता है वो एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूँ मैं। जैसे कि आप हमारी कोई भी वीडियो के नीचे चले जाओ, जैसे आप जो मेरी वीडियो देख रहे हो उसके नीचे चले जाओ, तो हमेशा एक वीडियो के नीचे आपको यहाँ पे एक कमेंट सेक्शन दिखाई देगा। जैसे आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन पे क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर हमेशा ये ब्लू कलर का लिंक दिखाई देगा जिसमें टेलीग्राम लिखा हुआ है। जैसे आप इस ब्लू कलर के लिंक पे क्लिक करोगे हमारा टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना है। बिल्कुल फ्री चैनल है, बिल्कुल एक भी रुपये देने की ज़रूरत नहीं है। जैसे इस पर क्लिक करोगे और ज्वाइन कर लोगे, बिल्कुल फ्री में ज्वाइन होगा, एक भी रुपये देने की ज़रूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो जाके फटाफट से ज्वाइन करो। यहाँ सारी इन्फॉर्मेंट मतलब इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके यहीं पे शेयर होने वाली है। देखो गिव अवे क्वेश्चन जो आपके लिए रहने वाला है वो रहने वाला है यहाँ पे कि आपको बताना ट्रेविस हेड, शुभमन गिल और साई सुदर्शन, ये तीन टो, बैट्समैन टोटल कितना स्कोर करने वाला है, तीनों का टोटल आपको बताना है। गिव अवे का जो प्राइस रहने वाला है वो 500 ही रहेगा। मैक्सिमम आप एक कमेंट अलाउड है और कंडीशन ये है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर सकते हो और hashtag S R H versus G T आपको लिखना है। फिर जो भी आपका आंसर है वो आपको आंसर लिखना है। तीनों का टोटल आपको लगता है तीनों मिला के अगर चालीस रन करेंगे, पचास, जितना भी आपको लगता है वो कर सकते हो। विनर का जो डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा कुछ ऐसा रहेगा और तीन से ज़्यादा विनर हुए तो क्लैश में टाइमिंग के अकॉर्डिंग जिनका आंसर पहले होगा विनर माने जाएंगे, एडिटेड आंसर अलाउड नहीं है। अब देखो वेन्यू के बारे में अगर बात किया तो वेन्यू जो है वो यहाँ पे राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में मैच है। वेदर जो है वो थर्टी परसेंट रेन थ्रेट है, थोड़े बहुत रेन आने के चांस है, तो कहीं ना कहीं रेन आएगी तो नौ बजे के आसपास अगर रेन आती भी है वैसे चांस है, बट अगर देखोगे तो नौ बजे के आसपास जो है वो रेन रुक जाएगी, उसके बाद फिर रेन नहीं है। तो एटलीस्ट हमें भले ही कल पंद्रह ओवर का मैच दिखाई दे पर कुछ ना कुछ मैच होता हुआ नजर जरूर आएगा, बट रेन के आने के भी चांस उतने ही है। इन्वेस्टमेंट जो है वो यहाँ पे है फिफ्टी फिफ्टी, मतलब आप जितना भी इस मैच में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो उसका टेन प्लस वन में आपको फिफ्टी परसेंट करना है, बाकी बचा हुआ सेवन प्लस फोर में फिफ्टी परसेंट करना है। इस रेशियो को फॉलो करोगे तो लॉन्ग टर्म में आप प्रॉफिट में रहोगे, ध्यान रख के चलना। और मैं इसी को फॉलो करता हूँ। अब जो ओल्ड यूजर्स हैं उनको पता ही है, जो नए हैं वो आगे सीख जाएंगे, जुड़े रहो। टीम कौन सी जीतेगी यहाँ पे, दोनों टीम स्ट्रांग है। आप भले ही गुजरात एलिमिनेट हो चुके हैं बट गुजरात को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, जैसे कि उन्होंने सी एस के को हराया था तो लास्ट टाइम जो इन टीम दोनों टीम के बीच में आपस में मैच हुआ था उसमें गुजरात ने ही इसी सीज़न हैदराबाद को हराया था। फॉर्मेट टी ट्वेंटी का एक्सपेक्टेड वन एट्टी प्लस एक्सपेक्ट करते हैं। पिच रिपोर्ट बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, हाई स्कोरिंग वेन्यू है। स्पिनर्स को यहाँ पे थोड़ी सी हेल्प मिलती है सेकंड इनिंग्स में। फास्ट बॉलर को यहाँ पे कंपैरेटिवली ज़्यादा विकेट्स मिलते, बट ऐसा नहीं है कि यहाँ पे स्पिनर्स के लिए हेल्प में, स्पिनर्स ने भी यहाँ पे विकेट्स निकाले हैं। आ, अगर आप लास्ट पाँच इस सीज़न यहाँ पे इस ग्राउंड पे पाँच मैचेस हो चुके हैं, जिसमें से अगर आप देखोगे पाँच में से तीन बार दो सौ के ऊपर स्कोर गया है, जिसमें से एक बार टू सेवेंटी सेवन भी हुआ था। टोटल विकेट इस ग्राउंड में अगर टोटल कितने गिरे, पैंतालीस गिरे, जिसमें से तैंतीस फास्ट बॉलर और बारह जो है वो स्पिनर्स ने लिए है। तो कहीं ना कहीं फास्ट बॉलर ने जहाँ पे डोमिनेट ज़्यादा करा है, भले ही स्पिनर्स को विकेट कम मिले बट क्रूशियल मूवमेंट पे आके स्पिनर्स ने रन रोके भी और विकेट्स भी निकाले हैं। बट फास्ट बॉलर पे थोड़ा फोकस ज़्यादा करना है। एग्जैक्ट आपको पता है ग्राउंड पे बहुत सारी पिचेस होती है, अब कौन से पिच में मैच होगा, जो एग्जैक्ट पिच रिपोर्ट होगी वो डेफिनेटली आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगी। वो हमें टॉस के टाइम पे ही पता चल पाती है कौन सी पिच में मैच है। टॉस का जो रिजल्ट है बॉल फर्स्ट करना चाहिए, क्योंकि नाइट के टाइम पे हल्की फुल्की ड्यू आने के चांस रहेंगे। बाकी इस सीज़न पाँच मैच जो हैं जिसमें से तीन बार पहले बैटिंग करने वाली टीम का एडवांटेज है। अगर ड्यू आने की दिक्कत नहीं है, अगर लगता है कि ड्यू नहीं आएगी तो फिर टीम पहले बैटिंग कर सकती है। अगर ड्यू की प्रॉब्लम होगी तो पहले बॉलिंग का डिसीजन लेना चाहिए। हेड टू हेड में आज तक ये दो टीम आपस में चार बार भिड़ी है, जिसमें पलड़ा जो भारी है वो यहाँ पे गुजरात का है, तीन बार गुजरात ने जीता और एक बार यहाँ पे एसआरएच ने जीता है। Punt player to watch out, ये प्लेयर को ये इन्फॉर्मेशन ध्यान रख के चलना। टोटल अभी तक इस सीज़न पाँच डेढ़ सौ के आसपास छक्के लगाया हैदराबाद ने, जिसमें से सत्तानवे छक्के सिर्फ तीन बैट्समैन ने लगाए हैं, हेड, क्लासन और शर्मा। ये प्लेयर्स ऐसे हैं जो छक्कों में डील्स कर रहे हैं और हेड ने तो अपने टोटल जितने रन बनाए उसमें से सिक्सटी सिक्स परसेंट रन सिर्फ बाउंड्री में बनाए हैं। बाकी समझ पा रहे हो कि ये तीनों बिल्कुल अटैकिंग क्रिकेट खेल रहे हैं और हेड को डिसमिस किया स्पिनर्स ने पांच बार, तो समझना हेड के सामने डेफिनेटली स्पिनर लगा जाएंगे, क्योंकि इस सीज़न स्पिनर्स ने हेड को पांच बार आउट किया है और एंड क्लासन को तीन बार आउट किया है स्पिनर्स ने। तो डेफिनेटली इन दोनों के अगेंस्ट जो पावर हिटर बैट्समैन इनके अगेंस्ट राशिद खान और नूर को लगाया जाएगा, इसलिए ध्यान रख के चलना। जैसे ही आएंगे तो यहाँ तो नूर और राशिद खान को इंट्रोड्यूस किया जाएगा इन दोनों के सामने। बाकी भुवनेश्वर कुमार ने शुभमन गिल को तीन बार आउट किया छप्पन बॉलों में। जो शुभमन गिल का स्ट्राइक रेट है वो भी हंड्रेड का है, तो मतलब शुभमन गिल थोड़ा आ, बच के खेलता है। शुभमन गिल भुवनेश्वर कुमार का है क्योंकि तीन बार आउट भी किया, प्लस स्ट्राइक रेट भी उतना ज़्यादा नहीं है। और चार बार इस सीज़न यहाँ पे आ, मानोगे तो शुभमन गिल को लेग स्पिनर्स ने आउट किया है। तो लेग स्पिनर्स जो है हैदराबाद की टीम में या तो मार्कंडे खेलेगा या तो फिर व्यासकांत जो लास्ट मैच में था। तो जैसे शुभमन गिल अगर अच्छा पावर प्ले निकाल लेता फिर मिडल ओवर में जो दिक्कत रहेगी शुभमन गिल को व्यासकांत के साथ रहने वाली है। उनादकत के यहाँ पे बहुत अच्छे विकेट टेकिंग एबिलिटी है, यहाँ पे टोटल सत्रह विकेट्स निकाल चुका है इस ग्राउंड पे उनादकत, ग्रैंड लीग में ट्राई करना। और क्लासन की यहाँ पे सिक्सटी फाइव की एवरेज है, हैदराबाद में खेलना पसंद करता है क्लासन, तो ये पॉइंट्स को याद रखना। टोटल यहाँ पे इस ग्राउंड पे सतहत्तर Ipl मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाले ने छत्तीस और दूसरी वाले ने इकतालीस जीते हैं। बट इस सीज़न पाँच में से तीन बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच जीता है, एक टाई रहा है। और अगर बात किया यहाँ पे एवरेज स्कोर जो है वो 165 है। अगर देखा जाए तो यहाँ पे सत्तर जो Ipl मैचेस हुए हैं जिसमें से पैंतीस बार डेढ़ सौ के नीचे स्कोर रहा है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ हाई स्कोरिंग ही बनते हैं, लो स्कोरिंग वेन्यू भी है। बट इस सीज़न थोड़ा बैटिंग फ्रेंडली ज़्यादा पिचेस को फोकस किया गया और बैटिंग में ज़्यादा फोकस करा गया, मतलब बैट्समैन के लिए ज़्यादा अच्छी पिचेस बनाई गई हैं। डेढ़ सौ से वन सेवेंटी के बीच में बारह बार, वन सेवेंटी से वन नाइन्टी के बीच में तेरह बार और एक सौ नब्बे के ऊपर सत्रह बार स्कोर रहा है। हाईएस्ट स्कोर इस ग्राउंड पर अगर किसी का है वो Srh का है, टू सेवेंटी सेवन पे थ्री। लोएस्ट यहाँ पे है एट्टी दिल्ली का, और वो टू सेवेंटी सेवन जो आया वो इसी सीज़न आया। हाईएस्ट रन चेज इस ग्राउंड पर अगर किसी के हैदराबाद के वन सिक्सटी सिक्स पे फाइव। हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर जो है वो है डेविड वार्नर के एक सौ छब्बीस। और बेस्ट बॉलिंग फिगर जो है यहाँ पे जोसेफ की, अलजारी जोसेफ बारह रन देके छः विकेट। एवरेज रन पर विकेट है ट्वेंटी सेवन और एवरेज रन पर ओवर है एट पॉइंट टू जीरो। अगर इसको ट्वेंटी ओवर से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ साठ आपका एवरेज स्कोर तो पार मिनिमम आता ही आता है। सबसे ज़्यादा रन इस ग्राउंड पर देखोगे तो वार्नर के, बट वो दिल्ली की टीम है इसलिए हमें कंसीडर नहीं करना। मैंने उन प्लेयर का आगे राइट मारा हुआ है जो इस मैच में खेल सकते हैं। यहाँ पे है विलियमसन जो कि गुजरात के स्क्वाड है, बट बाहर बैठा है, पर विलियमसन की यहाँ पे चौंतीस की एवरेज है, पाँच सौ से ऊपर रन है अठारह मैच में। क्लासन की यहाँ पे पैंसठ की एवरेज है, ग्यारह मैच में ऑलमोस्ट चार सौ रन है। ट्रेविस हेड के यहाँ पे छः मैच में दो सौ इकहत्तर रन है और चौवन की एवरेज है। तो ट्रेविस हेड को खेलना यहाँ पे डेफिनेटली बहुत पसंद है, ट्रेविस हेड पे नजर रखनी है। अगर बात करें यहाँ पे फिर आता है अभिषेक शर्मा, तेरह मैच में दो सौ अट्ठावन है, तेईस के एवरेज। अभिषेक वही शर्मा का इतना अच्छा एवरेज नहीं है यहाँ पे, बट स्टिल डेंजरस प्लेयर है, सीजन अच्छा कर, तो ध्यान रखना अभिषेक शर्मा में। आ, वैसे अगर बात की यहाँ पे मार्करम जो बाहर बैठा हुआ है, यहाँ पे नौ मैच में पैंतीस की एवरेज है और यहाँ पे अग्रवाल की एवरेज उतनी खास नहीं है, सिर्फ बीस की एवरेज है, बारह मैच में ढाई सौ के आसपास रहना है। सबसे ज़्यादा विकेट अगर इस ग्राउंड में अगर किसी ने लिए है तो भुवनेश्वर कुमार के अड़तालीस मैचेस में अड़तालीस विकेट, राशिद खान के इक्कीस मैच में अट्ठाईस विकेट्स, ग्यारह मैच में सत्रह विकेट्स यहाँ पे उनादकत के। अब इक्कीस में अट्ठाईस का मतलब समझ रहे हो कि राशिद खान ने इस ग्राउंड पे काफ़ी अच्छी बॉलिंग करी है। पहले आपको पता है कि Srh के लिए खेलता था यहाँ पे राशिद। ग्यारह मैच में बारह विकेट है यहाँ पे नटराजन के और नौ मैच में ग्यारह विकेट है यहाँ पे मयंक मारकंडे के। तो इन प्लेयर्स पे आपको फोकस करके चलना है इस मैच में। और अगर बात के यहाँ पे आते हैं फिर यहाँ पे हम टॉप Ipl में टॉप ट्वेंटी विकेट टेकर्स की लिस्ट निकालोगे यहाँ पे इस ग्राउंड पे, तो उसमें पाँच स्पिनर से पंद्रह फास्ट बॉलर है। तो फास्ट बॉलर ने यहाँ पे डोमिनेट ज़्यादा किया है। अब आते हैं यहाँ पे बाई की पिक। Srh अगर पहले बैटिंग करती है तो राशिद वेड को बाय कर लेना, अगर Srh पहले बॉलिंग करेगी तो यहाँ पे नटराजन, कमिंस और वेड को बाय कर लेना। अब आते देखिए यहाँ पे बहुत सारे मैचेस है तो आप समझ सकते हो मैंने यहाँ पे वाला मैच जो कवर किया है इस पर आते हैं यहाँ पे बाय और सेल पे आओगे तो यहाँ पे मैंने अगर बात की जाए तो यहाँ पे मैंने वेट को एडवांस में बाय, क्योंकि मैंने आपको बता रहा है कि चाहे कोई भी टीम पहले बैटिंग करे चाहे बाद में, तो इसलिए मैंने वेट की ऑलमोस्ट फिफ्टी क्वान्टिटी बाय कर ली है। ये मुझे पता है कि वेट अगर विकेट कीपिंग करते हैं, दो कैच भी करता है और बीस पच्चीस रन भी करता है तो मुझे प्रॉफिट अच्छा खासा दे जाएगा। और अगर बात किया यहाँ पे साई सुदर्शन के बारे में, तो बाकी मैंने आपको बताया कि और प्लेयर के बारे में राशिद अगर उनकी टीम पहले बॉलिंग करती है, मुझे पता है फिर राशिद एटलीस्ट दो विकेट तो लेके पिक करेगा, प्लस बैटिंग आने पे आपको दस पंद्रह रन करके भी दे सकता है और एक आधा कैच तो ऑलमोस्ट हर मैच में करके देता है। बाकी नटराजन अगर SRH पहले बॉलिंग करते दो विकेट में आपको बारह रुपये पर शेयर का प्रॉफिट होगा। ये चीज़ आपको फोकस करके चल, जैसे कल वाले मैच में मैंने हर्षद पटेल आपसे बाय करवाया था, वैसे मैंने ज़्यादा बाय नहीं कर पाया था, आपको थोड़ा मेरे को लास्ट में टीम देनी था वो ग्रैंड लीग की। नाइन सिक्सटी लगाए, बारह सौ मिले, प्रॉफिट भले ही छोटा हो बट प्रॉफिट होता है। अगर मान के चलो यही, अगर आप बहुत सारी क्वांटिटी खरीद ले, हज़ार क्वांटिटी, आपको कम से कम चौबीस हज़ार का प्रॉफिट होता है। तो मतलब ये चीज़ आपको ध्यान रखने की जरूरत है। इस ऐप की सबसे खास बात है कि सर चार साल से खेल रहे, ट्रस्टेड ऐप है। और दूसरी बात क्या है तो ना तो टी डी एस चार्ज करती है आपसे ये विड्रॉ में, और ना तो यहाँ पे T D S T charge करती है डिपॉजिट। तो यहाँ पे बहुत अच्छी ऐप है और साइड बाई साइड खेलोगे तो अपनी कंफर्म अर्निंग कर सकते हो। और यहाँ पे इस ऐप के बारे में फुल एक्सप्लेनेशन वीडियो डाली हुई है, नहीं तो आई बटन पर चेक करो, नहीं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ तो आपको मिल ही जाएगी। खेलते जाओ साइड बाई साइड, बहुत अच्छी ऐप। अब देखो आते हैं यहाँ पे हैदराबाद के बारे में, तो ऑलमोस्ट क्वालिफाई कर चुके हैं, सिर्फ एक मैच जीत जाएगी तो डेफिनेटली क्वालिफाई कर ही जाएगी, दो में से एक मैच विन करना है इनको। और अगर बात किया तो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की, यहाँ पे ट्रेविस हेड के बारे में, तो ट्रेविस हेड तो आपको पता ही है कि इस सीज़न खासकर से पहले बैटिंग करते हुए ज़्यादा डेंजरस रहता है, और वैसे भी इस ग्राउंड पे अच्छा रिकॉर्ड है, फिफ्टी से ऊपर की एवरेज है, और आप मिस नहीं कर सकते। अगर छः ओवर भी ट्रेविस हेड ग्राउंड पे रह गए तो फिर मैच को वन साइड कर सकता है। ट्रेविस हेड को ज़्यादातर जो परेशान किया वो स्पिनर्स ने किया सीज़न पाँच बार, तो कहीं ना कहीं देखोगे तो ट्रेविस हेड कैप्टनसी का बेस्ट ऑप्शन रहेगा। स्टिल डर रहता है क्योंकि ट्रेविस हेड थोड़ी फियरलेस क्रिकेट खेलता है तो जल्दी आउट भी हो सकता है, बट ऐसे पिचेस पे अगर ये छः ओवर या पाँच ओवर भी टिक जाए तो आपको वैसे ही अच्छा खासा स्कोर करके देगा। तो ध्यान रख के चलना, कैप्टनसी का बेस्ट ऑप्शन है। अपने sixty six run percent run जो है, मतलब सौ में से सिक्सटी सिक्स परसेंट रन बनाए सीज़न, वो सारे बाउंड्री से बनाए हैं, और जब खेलता तो फिर मैच को वन साइड कर देता। अभिषेक शर्मा भी बिल्कुल डेफिनेटली बोलते हैं ना, खरबूजे दे खरबूजे भी रंग बदलता है, तो सेम ट्रेविस हेड को देख के यहाँ पे अभिषेक शर्मा भी वैसे ही क्रिकेट खेल रहा है, बट कंसिस्टेंसी की बड़ी दिक्कत आती है। अभिषेक शर्मा कभी भी कंसिस्टेंट नहीं रहा है, इससे पहले तीन मैच उतने अच्छे नहीं रहे थे। जरूरत पड़ने पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन बॉलिंग भी कर लेता है, बट अपनी टीम में मिस नहीं कर सकते। और सेम रूल है कि अगर ये दोनों पावर प्ले में छः ओवर तक खेल गए तो टीम का स्कोर सौ के पास भी पहुँच सकता है। बाकी जो गुजरात के पास सिर्फ इनके जो फास्ट बॉलर है उतने अच्छे नहीं है, बस स्पिनर्स पे उनकी टीम ज़्यादा रिलाई करती है। नीतीश रेड्डी के बारे में अगर बात किया है तो नीतीश रेड्डी ने भी इस सीज़न जब टीम को ज़रूरत पड़ी है तो दो अच्छी इनिंग्स खेली हैं, और ज़रूरत पड़ने पे मीडियम फास्ट बॉलिंग करके कुछ विकेट्स भी निकाले हैं। तो अपनी टीम में ऑलराउंडर सेक्शन में सबसे सेफ और बेस्ट ऑप्शन है। और लास्ट में जो टीम ने फर्स्ट डाउन भी प्रमोट करने के लिए यहाँ पे नीतीश रेड्डी को रखा हुआ था, तो ये तीनों इंपॉर्टेंट बन जाएंगे हमारे लिए। बाकी यहाँ पे हेनरी क्लासन जो कि डेफिनेटली यहाँ पे बहुत अच्छी एवरेज है, सिक्सटी फाइव की एवरेज है यहाँ पे। और इस सीज़न देखोगे तो बीच बीच में थोड़ी अच्छी इनिंग्स नहीं आई, बट आप इग्नोर नहीं कर सकते।
ये भी सेम इसी कैटेगरी के प्लेयर है, ये तीनों ने मिला के टोटल नाइन्टी सेवन सिक्स छक्के लगाए इस सीज़न। तो vice captain head captain head को वाइस कैप्टन आप क्लासन को भी कर सकते हो, क्योंकि क्लासन को बीस बॉलें चाहिए, बीस बॉल में हाफ सेंचुरी कर सकता है। इस ग्राउंड पे अच्छा रिकॉर्ड भी है, तो टॉप फोर इनके इंपॉर्टेंट है। शाहबाज अहमद ग्रैंड लीग, क्योंकि जरूरत पड़ने पे इसने भी देखोगे तो कुछ अच्छे कैमियोज खेले, फिफ्टी नाइन, फोर्टी, अट्ठारह और कभी कभी आके बीच में विकेट्स भी निकाले हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पे आप ग्रैंड लीग की टीम में जरूर ट्राई करना शाहबाज अहमद को। लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। समद को फिनिशर का रोल दिया तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे हो जाता है। सनवीर सिंह को भी टीम ने सिर्फ एक ही मैच में इंपैक्ट प्लेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से बुलाया था, उतना इंपॉर्टेंट नहीं, आठ रन बनाए थे और फोर्टी फोर की एवरेज है डोमेस्टिक में। Pat Cummins right hand batsman fast bowler, definitely Pat Cummins की कैप्टनसी में इनकी टीम ने काफ़ी अच्छा सीज़न किया है और टीम में लेके जाना ही है और इंपॉर्टेंट तो बनने ही वाला है, पूरे चार ओवर करेगा। और जो स्लोअर बाउंसर है पैट कमिंस की, वो थोड़ी डिफिकल्ट भी होता है पिक करना, वहाँ विकेट मिलने के चांस हाई रहते हैं। भुवनेश्वर कुमार का सीज़न स्टार्ट बड़ा बेकार रहा था, उतनी अच्छी परफॉर्मेंस निकल के नहीं आई थी, बट लास्ट के चार मैच थोड़े अच्छे गए, कंट्रोल अच्छा लगा है और पावर प्ले में बॉल को स्विंग भी करवा रहा है, टप्पे पे अच्छे बॉल पड़ रहे हैं, तो एक जो भुवनेश्वर कुमार को हम जानते हैं पुराने वाले, तो एक पुराने वाला भुवनेश्वर कुमार हमको देखने को मिल रहा है। बाकी है जयदेव उनादकट को बहुत लोग इग्नोर करेंगे, बट इस ग्राउंड पे एक मतलब फेवरेट ग्राउंड है उनादकट का, ग्यारह मैच इसमें सत्रह विकेट्स है, तो ज़रूर लेके जा सकते हो। और इसकी बट दिक्कत ये है कि बहुत ज़्यादा प्रिडिक्टेबल हो जाता है, क्योंकि हर बॉल को ये स्लोअर वन डालता है, तो सामने वाला बैट्समैन ही पहले से तैयार रहता है कि इस बार भी स्लोअर वन आएगी और वो निकलती ही वही है, बट यही दिक्कत है। बाकी विकेट टेकर बॉलर है। बाकी नटराजन को तो डेथ ओवर से बिल्कुल मिस मत करना, अच्छे खासे यॉर्कर एग्जीक्यूट कर रहा है। लास्ट दो मैच में विकेट लेस भले ही गया हो, बट उससे पहले हर मैच में विकेट निकाला है, किसी में चार, किसी में दो, किसी में तीन, तो कंसीडर करके जाना नटराजन को अपनी टीम में। बाकी है वियासकांत श्रीलंकन स्पिनर है और हसारंगा की जगह है क्योंकि हसारंगा इंजर्ड है। और अगर बात किया है तो वियासकांत को अगर हमने लंका प्रीमियर लीग खेला होगा तो वहाँ आपने देखा होगा बहुत अच्छा बॉलर है, इसने बहुत विकेट्स निकाले हैं और इसको शायद यू ए टी ट्वेंटी में ही मौका मिला था। अच्छा बॉलर है, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, मिडल ओवर में अच्छा कर सकता है और गिल के अगेंस्ट जरूर लगा जाएगा। बाकी डेथ ओवर से पंद्रह से बीस ओवर के बीच में नटराजन, भुवी, कमिंस और उनादकट बॉलिंग करेंगे। बेंच में यहाँ पे है मयंक अग्रवाल और इतना अच्छा रहा नहीं है सीज़न, लास्ट सीज़न भी बेकार गया था। टेक्निक अच्छी है बट कंसिस्टेंट नहीं है। जेनसन का भी ये सीज़न उतना अच्छा रहा नहीं, बट इस Ipl से पहले चाहे South Africa T twenty league हो, चाहे वर्ल्ड कप हो या फिर टेस्ट मैचेस हो, तो हर जगह परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है, बट Ipl उतना अच्छा नहीं रहा है। अनमोल प्रीत को भी दो मैच में मौका मिला, Ipl की जर्नी अभी तक उतनी खास रही नहीं, दोनों मैच फ्लॉप रहा है। मार्करम को टीम ने इसलिए बाहर कर दिया, लास्ट ईयर तक इनका कैप्टन था और दो बार अभी यहाँ पे South Africa T twenty cup जीत के आ रहा है, बट थोड़ा दिक्कत यह है कि मार्करम इस सीज़न उतना कंसिस्टेंट दिखाने और टीम को जब भी जरूरत पड़ी तो मार्करम ने टीम के लिए अच्छा किया नहीं है। सिर्फ एक मैच है चेन्नई के अगेंस्ट पचास किया तो उसके अलावा ये सीज़न उतना अच्छा मार्करम का गया नहीं है। राहुल त्रिपाठी ग्यारह और बीस, तो त्रिपाठी को मेरे को लगता है टीम को मौका देना चाहिए कि त्रिपाठी फिर भी ठीक ठाक कर ही लेता है और अच्छा प्लेयर है, ग्रैंड लीग में ला सकते हो या तो इम्पैक्ट प्लेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से टीम टीम में ला सकती है। मार्कंडे या वियासकांत में से कोई एक खेलेगा, अगर एक फॉरेन प्लेयर एक्स्ट्रा खिलाना है तो मार्कंडे के साथ जा सकते हैं।
फिर आप वयासकांत की जगह मार्क मार्को यानसेन या किसी और के साथ भी जाना चाहो तो जा सकते हो। बाकी यहाँ पे है उपेंद्र यादव के बारे में अगर बात करें, राइट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपर है, थर्टी फोर की एवरेज है यहाँ पे डोमेस्टिक में। Glenn Phillips real four D player है, ट्रिस्टन स्टब्स की तरह राइट हैंड बैट्समैन है, ऑफ स्पिन बॉलिंग करता है, विकेट कीपिंग करता है, फील्डर तो ही अच्छा। वैसे हसरंगा की जगह यहाँ पे व्यासकांत आए तो हसरंगा अवेलेबल नहीं है। बाकी है सुंदर, तीन दो मैच में मौका मिला, कुछ खास किया नहीं, left hand batsman off spin bowler. Umran के पास स्पेस है पर लाइन और लेंथ बड़ी बेकार है तो रन बहुत खाता है, इसलिए टीम ने बाहर बिठा रखा है। बाकी यहाँ पे है Fazal Haq Farooqi, Afghanistan left arm fast bowler, मौका मिला नहीं सीजन, लास्ट सीजन जरूर खेला था। Akash Singh last year Virat Kohli का आई थिंक बोल्ड मारा था इसने और ये चेन्नई के लिए खेलता था। Jai Subramaniam leg spin bowler, Tamil Nadu Premier League का सुपरस्टार स्पिनर है, इस सीजन एक भी मैच में मौका अभी तक मिला नहीं है। इंपॉर्टेंट उनके लिए जो रहेंगे टॉप फोर रहने वाले हैं। देन यहाँ पे आओगे तो नीचे कमिंस और नटराजन तो हंड्रेड परसेंट लेने हैं, बाकी भुवनेश्वर और ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो उनादकत को और व्यासकांत को। गुजरात के बारे में अगर बात करें तो गुजरात तो एलिमिनेट हो चुकी है। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहेगी वो है यहाँ पे शुभमन गिल। देखो ये सीज़न उतना अच्छा रहा नहीं है, सिर्फ दो तीन ही अच्छी इनिंग्स आई हैं। और शुभमन गिल के बारे में एक चीज़ बोलेंगे कि लास्ट सीज़न सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, इस सीज़न थोड़ा स्ट्रगल किया है और ख़ासकर से जब से ये वर्ल्ड कप का स्क्वाड अनाउंस किया उसके बाद थोड़ा और बेकार परफॉर्मेंस है ये सिर्फ लास्ट मैच को छोड़ के। तो वाइस कैप्टन करना चाहो तो कर सकते हो। देखो पावर प्ले में शुभमन गिल का जो रिकॉर्ड है वो भुवनेश्वर कुमार के अगेंस्ट थोड़ा ख़राब है, छप्पन पे तीन बार आउट किया है। फिर मिडल ओवर में व्यासकांत लगाया जाएगा क्योंकि स्पिनर ने शुभमन गिल को इस सीज़न ज़्यादा आउट किया चार बार, तो कहीं ना कहीं थोड़ा खतरा है। तो वाइस कैप्टन आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो ये सेफ जाने के लिए। आप सुदर्शन कह सकते हो कि सुदर्शन थोड़ा कंसिस्टेंट भी है और मोस्टली मैच परफॉर्म करता ही करता है। इस सीज़न सिर्फ एक या दो मैच फ्लॉप रहा है सुदर्शन। और वाइस कैप्टन से एक बहुत अच्छा प्लेयर है और टेक्निक बहुत बढ़िया है, तो वाइस कैप्टन इन दोनों में से किसी एक को कर सकते हो। बाकी है Matthew Wade left hand batsman wicket keeper, चार रन बनाए यहाँ पे। अब देखना बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं मैथ्यू वेड मैच, इस मैच में आपके लिए गेम चेंजर बनने वाला है क्योंकि मैथ्यू वेड के पास पावर हिटिंग एबिलिटी है, प्लस पावर प्ले में बैटिंग भी कर लेता है, मिडिल ऑर्डर बैटिंग कर लेता है, विकेट कीपर है तो आपको डेफिनेटली कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट भी देगा। लास्ट मैच में हुआ क्या था, चेन्नई के अगेंस्ट ये दोनों ने पूरा लास्ट तक खेला, इसलिए वेड की बैटिंग नहीं आई, मिलर को प्रमोट किया था। बट जो रेगुलर बैटिंग ऑर्डर आएगा उसमें वेड फर्स्ट डाउन बैटिंग करेगा। शाहरुख ने भी दो मैच जो अच्छे गए हैं वो भी सिर्फ आरसीबी के अगेंस्ट अच्छी बैटिंग है, उसके अलावा इतना अच्छा रहा नहीं है और उतना कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है और टेक्निक भी मुझे उतनी कुछ खास लगती नहीं है। बाकी यहाँ पे है डेविड मिलर, डेफिनेटली फिनिशर है टीम के लिए, मिडल ओवर में अच्छा करेगा, टीम में जरूर पिक करके जा सकते हो। और लास्ट टाइम जब मैच रहा था गुजरात और हैदराबाद का तो उसमें फोर्टी फोर not out किए थे मिलर ने। बाकी यहाँ पे है Rahul Tewatia, left hand batsman, leg spin bowler, तो ये परफॉर्मेंस रही है यहाँ पे राहुल तेवतिया की। फिनिशर का रोल प्ले किया, एक दो मैचों टीम के लिए फिनिश भी किया है, बट जब तक बैटिंग आती है तो ज़्यादा बॉलें बचती नहीं है। राशिद तो डेफिनेटली यहाँ पे अच्छा करेगा और मिडल ओवर में क्लासन वगैरह को तंग करेगा, सामने ट्रेविस हेड को भी स्पिनर के अगेंस्ट थोड़ी दिक्कत है, तो आप ग्रैंड लीग में अगर किसी को वाइस कैप्टन करना चाहो तो राशिद तो कर सकते हो।
बाकी यहाँ पे है आ, नूर अहमद पंट पिक रहेगा क्योंकि नूर अहमद को यहाँ पे अगर स्पिन को थोड़ी सी भी हेल्प मिली तो मिडल ओवर में नूर अहमद भी यहाँ पे बोलोगे तो दिक्कत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो गेम चेंजर बनेगा नूर अहमद। मोहित को तभी लेना अगर गुजरात पहले बैटिंग बॉलिंग करती है, क्योंकि ये डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा तो कहीं ना कहीं एक दो विकेट निकाल के दे सकता है, डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा। बीच में थोड़े दो चार मैच अच्छे नहीं गए थे, वहाँ पे थोड़ी पिटाई ज़्यादा हुई, बट इससे पिछले मैच में बॉलिंग अच्छी की थी चेन्नई के अगेंस्ट। वहाँ पे मोहित शर्मा की भी सेम वो नाटकत वाली दिक्कत है कि हर बॉल को स्लोअर वन डालते हैं बैक टू द हैंड. बाकी यहाँ पे है वॉरियर ने अच्छी बॉलिंग करी है, पेस अच्छी है, पावर प्ले में बॉलिंग कराती टीम, उसके बाद बॉलिंग नहीं करवाती पावर प्ले में, डेथ ओवर्स में एक भी ओवर अभी तक आई थिंक करवाया नहीं है। कार्तिक त्यागी यॉर्कर स्पेशलिस्ट है, मुझे इसका एक मैच आ जाता है जहाँ पे इसने पंजाब के अगेंस्ट लास्ट ओवर में चार रन डिफेंड किए थे। अच्छा बॉलर है, बट पहले मैच में काफ़ी लंबा टाइम बाद आया तो थोड़ी पिटाई हुई है। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, खासकर से जब गुजरात पहले बैटिंग करे, बॉलिंग सॉरी। डेथ ओवर से पंद्रह से बीस ओवर के बीच में मोहित शर्मा तो करेगा ही, बाकी कार्तिक त्यागी है, राशिद खान है, तो काफ़ी अच्छे ऑप्शन हैं। अब बेंच में यहाँ पे है जोशो लिटिल, सिर्फ एक मैच खेला, वो भी खेला था आरसीबी अगेंस्ट, जहाँ पे चार चार ओवर में चार विकेट निकाले थे। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है आयरलैंड का। बाकी यहाँ पे है साई किशोर, एक मैच अच्छा गया था पंजाब वाला, उसके अलावा टीम ने प्रॉपर रेगुलर मौका दिया नहीं। Left arm orthodox spin bowler है। इसके अलावा आगे तो रिद्धिमान शाह राइट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपर है, ये परफॉर्मेंस सही है, उतना खास सीजन रहा नहीं, एक भी हाफ सेंचुरी इस सीजन रिद्धिमान शाह की आई नहीं है। Suthar left arm orthodox left hand batsman, under nineteen star, एक मैच में मौका मिला था आरसीबी वाले में, कुछ खास किया नहीं। Spencer Johnson left arm fast bowler, दस करोड़ में किया था, बट ये कंडीशन सूट करी नहीं। यही अगर ये ऑस्ट्रेलियन या फिर इंग्लैंड कंडीशन, इंग्लैंड की कंडीशन होती तो बहुत डेंजरस बॉलर है, पर्सनली मुझे बहुत पसंद है ये बॉलर। मनोहर आठ और एक, कुछ खास किया नहीं। विजय शंकर को इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में लाते हुए कुछ खास किया नहीं। नालकंदे को भी तीन मैच में मौका मिला, कुछ खास किया नहीं। अमर साई को टी ट्वेंटी मुझे समझ में नहीं आया था जब ऑप्शन में लिया था, क्योंकि टी ट्वेंटी का उतना अच्छा प्लेयर नहीं है, ये वनडे वगैरह में बहुत अच्छा करता है, वर्ल्ड कप में बड़ा अच्छा किया था, टी ट्वेंटी का उतना स्पेशलिस्ट नहीं है। B R Sharath right hand batsman है, विकेट कीपर है, दो एक मैच में मौका मिला था, ये आई थिंक लखनऊ वाले मिला था जहाँ दो पे आउट हो गया था। विलियमसन उतना अच्छा नहीं है फॉर्म में, बट अगर मौका मिले इतने बड़े प्लेयर को तो अच्छा कर सकता है, टीम को संभाल सकता है। दो ही मैच में मौका मिला जिसमें एक में ठीक ठाक खेला, दूसरे में जल्दी आउट हो गया था, तो टीम ने बैक करानी बाहर बिठा रखा है। बाकी यहाँ पे जयंत यादव इंडिया का टेस्ट प्लेयर है और यहाँ पे Sushant Mishra left arm fast bowler. Important Gill, Sudharsan, Wade, Miller, Rashid, Noor और मोहित को जब गुजरात पहले बॉलिंग करे उसी सिनेरियो में लेना। फिलहाल आपको एक स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की मैं चार टीम देने वाला, आप सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं है अगर आप सेम टीम के किसी भी ऐप पे जा सकते हो। बट मेरी जो इन्वेस्टमेंट है सेम विजन इलेवन ऐप पर रहेगी। मुझे चार साल से ऊपर हो गए इस ऐप में खेलते हुए, अच्छी खासी अर्निंग करी है। इस ऐप में खेल के अच्छी खासी अर्निंग और विनिंग कर सकते हो। मेरी तरह इस ऐप का लिंक का जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए सेम एज ऑलवेज रहेगा, doctor D O C T O R. Refer code doctor डालो एक तो फ्री का बोनस मिल जाएगा, दूसरा हमारे Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐप में। तो रेफर कोड का यूज जरूर कर लें साइन अप करते जैसे आपको बताया।
आपको पहले मैं टेन प्लस वन और ड्रीम ऐप के अकॉर्डिंग टीम दूंगा, फिर सेवन प्लस फोर के अकॉर्डिंग। देखो ड्रीम ऐप के अकॉर्डिंग जो टीम रहने वाली मेरी ये रहेगी। मैंने यहाँ पे लिया है क्लासन को, वेड और मिलर में से किसी एक के साथ जाऊँगा, ध्यान रख के चलना, इन दोनों में से किसी एक के साथ कंफ्यूज हूँ मैं। इसके अलावा मैंने सुदर्शन को लिया, हेड को लिया, गिल को लिया, अभिषेक शर्मा को लिया है। इसके अलावा मैं जा रहा हूँ यहाँ पे नीतीश रेड्डी, क्योंकि ऑलराउंडर में किसी एक को लेना है। नीतीश रेड्डी बैटिंग का तो आपको बॉलिंग करके भी देगा और जनरली यहाँ पे फर्स्ट डाउन या सेकंड डाउन बैटिंग करेगा। शाहरुख खान सेकंड डाउन तक या थर्ड डाउन तक बैटिंग करेगा और जरूरत पड़ने मिलर को ऊपर प्रमोट किया जा सकता है। तेवतिया फिनिशर का रोल तो उतना इंपॉर्टेंट है। शहबाज ग्रैंड लीग। इसके अलावा सनवीर का कुछ रोल पता नहीं कब टीम कब खिलाए। बाकी इन चार बॉलर के साथ गया हूँ। अब देखो तीन को तो मैं हंड्रेड परसेंट लूँगा, चाहे कोई भी टीम पहले बैटिंग करे चाहे बाद में। भुवनेश्वर कुमार की जगह अगर यहाँ पे गुजरात को अगर लेना, अगर गुजरात पहले बॉलिंग करेगी और मैं मोहित शर्मा के साथ जरूर जाऊँगा हंड्रेड परसेंट अगर गुजरात पहले बॉलिंग करती है। नूर अहमद गेम चेंजर, अगर एस आर एच पहले बॉलिंग करेगी तो फिर भुवनेश्वर कुमार, ठीक है। उनादकट ग्रैंड लीग है, मिनी ग्रैंड लीग, ग्राउंड पे अच्छे रिकॉर्ड्स हैं। इंपैक्ट प्लेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से वॉरियर आ सकता है टीम में। Kartik Tyagi grand league, Viyaskanth game changer हो सकता है इस पिच पर अगर स्पिन को हेल्प मिली तो। बट ऑलमोस्ट स्मॉल लीग के लिए हमारी ये कंफर्म टीम है, इसमें सिर्फ दो प्लेयर ऐड करने हैं, वेड और मिलर में से किसी एक के साथ जाना है। और अगर गुजरात पहले बॉलिंग करेगी तो मोहित, नहीं तो भुवनेश्वर के साथ जाना है। तो ये मेरी टीम रहेगी फिलहाल। यहाँ पे कैप्टन मेरा रहेगा वेड, वो यहाँ पे ये हेड वाइस कैप्टन मेरा जो रहेगा वो है थोड़ा गिल लग रहा है कि पावर प्ले में भुवनेश्वर और मिडिल ओवर में व्यासकांत से दिक्कत है, बट सुदर्शन थोड़ा सेफ हो सकता है। और एक और वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन है क्लासन, इनमें से आपको पिक करके चलना है। ग्रैंड लीग की टीम अभी आपको मैं आगे देता हूँ। यहाँ पे टेन प्लस वन को ही ड्रीम मैप बोलते हैं और सेम कॉम्बिनेशन आपको नजर आएगा। फिफ्टी परसेंट इन्वेस्टमेंट रहेगी, बाकी fifty percent seven plus four में रहने वाली है। यहाँ पे सेवन प्लस फोर में होता है क्या कि एक टीम के मैक्सिमम सात प्लेयर, दूसरी टीम के मिनिमम चार लेने होते हैं। तीन बैट्समैन मिनिमम, तीन बॉलर मिनिमम, चार ऑलराउंडर मैक्सिमम पिक कर सकते हो। बिल्कुल सेम, मैंने कोइंसिडेंस की बात है कि दोनों कॉम्बिनेशन की टीम बिल्कुल सेम क्रिएट करी है। अब ग्रैंड लीग की टीम के बारे में बात करें तो ग्रैंड लीग की टीम वन आपके लिए ये हो जाएगी, जिसमें मैंने टीम सोच के बनाई कि एस आर एच पहले बॉलिंग करती है और फिर लास्ट मैच की तरह वन साइड विन करती है। ये टीम मैंने क्या है, गुजरात पहले बॉलिंग करती है और बिल्कुल वन साइड विन करती है एस आर एच के अगेंस्ट। ये मैंने टीम क्रिएट करी है कि यहाँ पे एस आर एच ही पहले बॉलिंग करती है, बट यहाँ पे उनके अच्छे बॉलर अच्छा कर, मतलब राशिद खान अच्छा करेगा। ये मैंने टीम क्रिएट करी है, यहाँ पे मैंने थोड़ा बॉलिंग डोमिनेटेड टीम बनाई है कि यहाँ पे थोड़ा बॉलर थोड़ा डोमिनेट करे इस मैच में। ये मैंने फिर बैटिंग फ्रेंडली के अकॉर्डिंग बनाई है, पर एस आर एच पहले बॉलिंग करेगी वो सोच के टीम क्रिएट की। बाकी जो फाइनल टीम होगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिल जाए। टेलीग्राम चैनल ध्यान से ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना है। मिलता है फाइनल टीम का टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय। बाकी गिव में जरूर पार्टिसिपेट कर लेना।